नमस्ते दोस्तों, welcome to our channel. आप लोगों को पता होगा आज हमने थोड़े डिफरेंट तरीके से करी बनाए हैं। नई नई रेसिपी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए घंटी ज़रूर दबाइए। ठीक है दोस्तों, नमस्ते दोस्तों, welcome to our channel. आज हमने लाए हैं आप लोगों के लिए आप लोगों के फेवरेट parwal curry, रसीले parwal curry आज हम बनाएंगे और इसका मज़ा लेंगे। उड़ीसा का फेमस parwal curry बनाते हैं। आइए दोस्तों बनाते हैं और इसका मज़ा लेते हैं। जाते जाते एक लाइक तो बनता है, एक लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आइए दोस्तों बनाते हैं parwal korma और उसके बनाने में बहुत इजी है, तो बनाते हैं और इसका मज़ा लेते हैं। आइए दोस्तों बनाते हैं और इसका मज़ा लेते हैं। ये सब चीज़ चाहिए हमें potol korma बनाने के लिए, मतलब parwal korma. एक बड़ा प्याज लिए हैं, कुछ लहसुन लिए हैं, कुछ अदरक, कुछ दालचीनी टुकड़े, कुछ काली मिर्ची, वन टेबलस्पून जीरे लिए हैं, वन टेबलस्पून धनिया सीड्स लिए हैं, एक तेज़पत्ते लिए हैं, छोटे छोटे इलायची लिए हैं, बड़े इलायची भी लिए हैं। यहाँ हमने लिए हैं एक दो टमाटो, कुछ मूंगफली, कुछ कैसू लिए हैं, कुछ मगज सीड्स लिए हैं। देखिए हमें ये सब चीज़ चाहिए बनाने के लिए। आइए दोस्तों बनाते हैं। हमने यहाँ पर मूंगफली ले रहे हैं, ये रहा मगज सीड्स और ये कैसू। हम इस सब को ब्लेंड कर लेते हैं। देखिए ये रहा हमारा ब्लेंड किया हुआ वाइट क्रीम बन गया है। अब उसी में हम डालेंगे टमाटो, दो टमाटो लिए हैं, इसको अब ब्लेंड कर लेते हैं। देखिए ये रहा हमारा टमाटो प्यूरी बन गया है। उसी में आप ग्राइंड करेंगे हमारा मसाला। आइए दोस्तों मसाला डालते हैं। ये रहा प्याज, कटा हुआ प्याज लिए हैं, कुछ लहसुन, कुछ अदरक, जितने सारे लिए थे सब मसालों को हम यहाँ पर डाल रहे हैं। हमने यहाँ पर जीरे ले रहे हैं, यहाँ पर धनिया सीड्स ले रहे हैं, हमने यहाँ पर दालचीनी टुकड़े ले रहे हैं, इसमें काली मिर्ची डाल रहे हैं, लौंग भी डाल दिए। अब छोटा इलायची और बड़ा इलायची, आप ये सबको ब्लेंड कर लेते हैं। देखिए हमारा मसाला बन गया है। तीन मस्त पेस्ट हमने यहाँ पर बनाए हैं। देखिए वाइट पेस्ट, टमाटर प्यूरी और ये रहा हमारा मसाला।
हमने परवल को अच्छे तरह से पील ऑफ करके इसको बीच से काट लिए हैं। देखिए हमने यहाँ पर इसको ऐसे कट करना है, सीधे नहीं, थोड़ा टेढ़ा कट करना है। इसी तरह एक परवल को। आइए हमने यहाँ पर एक आलू लिए हैं, छोटा छोटा टुकड़ा कर लिए हैं। इसको अच्छे से साफ करके पानी में रखें ताकि आप लोगों को पता होगा आलू काला पड़ जाता है, इसलिए हमने आलू को पानी में रखे हैं। अब परवल को मैरिनेट करते हैं। हमने यहाँ पर वन टेबलस्पून नमक, वन टेबलस्पून हल्दी, वन टेबलस्पून लाल मिर्ची पाउडर ले रहे हैं। अब इसको अच्छे से परवल को मैरिनेट करते हैं। आप चाहे तो एक बाउल में लेकर इसको अच्छे से मैरिनेट करिए, लेकिन हमने यहाँ पर प्लेट में लिए हैं। अब इसको हाथों से मैरिनेट करते हैं। देखिए दोस्तों हमने अच्छे से मैरिनेट कर लिए हैं। अब इसको फ्राई करेंगे। हमने कढ़ाई लिए है, कढ़ाई में फोर टेबलस्पून ऑयल लेते हैं। अब मैरिनेट किया हुआ परवल को इस कढ़ाई में डालते हैं। देखिए दोस्तों हमारा तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब परवल को डालते हैं। हमने सब परवल को डाल दिए हैं। अब फ्राई करेंगे। अब इसको ऊपर नीचे थोड़ा कर लेते हैं। अब इसको कवर कर लेते हैं। हमें बीच बीच में इसको ऊपर नीचे करना चाहिए ताकि दोनों तरफ से फ्राई हो जाए। देखिए हमने अच्छे से फ्राई किए हैं परवल को। आप लोगों को पता होगा परवल में थोड़ा पानी पे रहता है, इसलिए इसको थोड़ा फ्राई करने में थोड़ा टाइम लगता है। दस मिनट लगता है थोड़ा फ्राई करने के लिए। हमने अच्छे से फ्राई कर ली है। देखिए अब इसको निकाल लेते हैं। वही प्लेट में हम आलू ले रहे हैं। आप लोगों को पता होगा एक ही आलू लिए थे, वही आलू को हम मैरिनेट कर रहे हैं। हमने यहाँ पर हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्ची पाउडर, हाफ टेबल स्पून नमक, ये सबको डालकर अब आलू को थोड़ा मैरिनेट कर लेते हैं। देन आलू को फ्राई करेंगे। देखिए दोस्तों हमने अच्छे से आलू को मैरिनेट कर लिए हैं। अब परवल को निकाल लिए हैं। वही कढ़ाई में हम थोड़ा आलू को फ्राई करेंगे। इसको थोड़ी देर तक कवर कर लेते हैं ताकि आलू थोड़ा पक जाए। देखिए आलू हमारा अच्छे से फ्राई कर लिए हैं। अब इसको निकाल लेते हैं। अब कढ़ाई में टू टेबलस्पून ऑयल लेते हैं। वही ऑयल में हमें दो लौंग और एक तेज़पत्ता डाल रहे हैं। अब इसमें एक इलायची डाल रहे हैं।
अब थोड़ा कटा हुआ प्याज को डाल रहे हैं। कटा हुआ प्याज लिए हैं। अब इसमें हाफ टेबल स्पून नमक डाले हैं। अब इसको फ्राई करेंगे। देखिए हमारा प्याज अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब प्याज में मसाला को डाल रहे हैं। देखिए हमने मसाला डाल दिए हैं। अब इसमें हल्दी पाउडर, वन टेबलस्पून नमक, वन टेबलस्पून हल्दी पाउडर, वन टेबलस्पून लाल मिर्ची पाउडर यहाँ ले रहे हैं। अब मसाला को अच्छे से मिक्स करके अब इसको फ्राई करेंगे। देखिए हमने आज से अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब इसको थोड़ी देर तक कवर कर लेते हैं। देखिए दोस्तों हमारा पानी भी सूख गया है, मसाला भी अच्छे से बन गया है। अब इसको थोड़ा देर तक फ्राई करेंगे। देखिए दोस्तों हमारा मसाला बन गया है अच्छे से। अब इसमें परवल और आलू को डाल रहे हैं। डाल दिए हैं। अब इसको मसाला में अब इसको फ्राई करेंगे। आलू और परवल को अच्छे से फ्राई करना है मसाला में। अब इसको पाँच मिनट तक कवर कर लेते हैं। देखिए दोस्तों कितने अच्छे से फ्राई कर लिए हैं। हमने यहाँ पर आलू और परवल को मसाला में अच्छे से फ्राई करने के बाद अब इसमें दो कप पानी दे रहे हैं। पानी में अब इसको मिक्स करना है। हम यहाँ पर ग्रेवी बना रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पर पानी दे रहे हैं। पानी में इसको अच्छे से मिक्स करके इसको कवर कर लेते हैं। देखिए दोस्तों हमारा अच्छे से करी बन चुका है। आप इसमें टमाटो प्यूरी को डाल रहे हैं। आप टमाटर प्यूरी को अच्छे से मिक्स करके पाँच मिनट तक कवर कर लेते हैं। अब टाइम हो गया है वाइट क्रीम डालने की। देखिए हमने पहले तो टमाटर प्यूरी दे दिए थे, अब वाइट क्रीम डाल रहे हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स करके पाँच मिनट तक कवर कर लेते हैं पकाने के लिए। हम यहाँ पर कवर कर रहे हैं ताकि सब अच्छे से मिलजुल जाए। देखिए दोस्तों हमारा अच्छे से parwal korma बन गया है।
अब इसको प्लेटिंग कर लेते हैं। आप इसी तरह बनाइए और टेस्ट कीजिए, कैसा लगा आप हमें कमेंट कीजिए। बहुत अच्छा लगेगा। इसमें टमाटो का फ्लेवर है, इसमें वाइट क्रीम का फ्लेवर है। बहुत टेस्टी है दोस्तों। आप इसी तरह बनाइए और खाइए और हमें कमेंट कीजिए। वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। देखिए दोस्तों कितना अच्छा बनाए और टेस्टी भी। आइए दोस्तों खाते हैं। यमी। नमस्ते, thank you for watching. एक लाइक बनता है, एक लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.